Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favourite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। हम पढ़ रहे हैं क्या? Microbes in human welfare. आज कौन सा टॉपिक देखना है हमें? Microbes as biocontrol agents. हर एक टॉपिक इस चैप्टर का किस तरह से बना हुआ है कि हर वक्त आपको देखना है कि role of microbes in this, role of microbes in that, यही सारे टॉपिक्स हैं। तो आज आप पढ़ोगे role of microbes as biocontrol agents. क्या मतलब है इस बात का? बायो का मतलब मैम आप इतनी बार बता चुके हो, लिविंग। कंट्रोल का मतलब होता है किसी चीज को कंट्रोल करना, एजेंट्स मतलब लिविंग्स को कंट्रोल करने वाले एजेंट्स, और बात हो रही है किसकी? microbes की, वो भी लिविंग है, तो मतलब लिविंग जो किसी लिविंग को कंट्रोल करे। क्या मतलब हुआ मैम इस बात का? हाँ, क्या कंक्लूजन निकाले हम इस लाइन का, इस सेंटेंस का कि role of microbes as biocontrol agents, मतलब लिविंग को कंट्रोल करने वाला ही कोई लिविंग, माइक्रोब को कंट्रोल करने वाला ही कोई दूसरा माइक्रोब। क्या चल रहा है यहाँ पर? यही जानना है आपको, यही जानना है आपको कि ये चल क्या रहा है, कौन लिविंग किसको कंट्रोल कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, कौन होते हैं वो लोग, क्या है उन लोगों के नाम, यही जानना है आज आपको। चलो स्टार्ट करते हैं पढ़ना that what is the role of microbes as biocontrol agents. Biocontrol agents का मतलब बिल्कुल आप सही समझ रहे हो, लिविंग्स को कंट्रोल करने वाले एजेंट्स, और ये एजेंट्स भी खुद भी कैसे हैं? लिविंग ही हैं, राइट। ये एजेंट्स खुद भी कैसे हैं? लिविंग हैं। तो लिविंग को कंट्रोल करने वाले लिविंग्स आएंगे आपका कहाँ? इस टॉपिक में, microbes as biocontrol agents. अब ये बताओ कि कौन से लिविंग को कंट्रोल करने की जरूरत होती है। सोचो कि किस लिविंग को कंट्रोल करने की जरूरत है और उसे कंट्रोल करने के लिए कोई दूसरा लिविंग कैसे काम आएगा। सोच के देखो, आपने ये सारी चीजें पढ़ी हुई हैं, बस आपको एक अलग थॉट प्रोसेस में उन चीजों को फिट करना है आज, ठीक है। आपने ये सारी चीजें पढ़ी हुई हैं। See, Biocontrol refers to the use of biological methods for controlling plant diseases and pests. Biocontrol का मतलब होता है क्या? बायोलॉजिकल मेथड्स, ठीक है, वो बायोलॉजिकल मेथड्स जो यूज किए जाते हैं किस चीज के लिए? प्लांट डिजीजेस और पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। पेस्ट क्या है? पेस्ट वही है यार जो किसी भी क्रॉप में, ठीक है, कोई भी फसल उग रही होती है उस पे अगर हम कहें कि भाई कीड़ा ना लग जाए वरना हमारी फसल खराब हो जाएगी, कीड़ा ना लग जाए, ठीक है, वो कीड़ा भले कहीं और जीता रहे, हमें कोई मतलब नहीं, कोई दिक्कत नहीं है हमें उससे, लेकिन हमारी फसल पे ना लग जाए वरना हमारी फसल खराब हो जाएगी यार, रोजी रोटी चलती है उससे, उससे पूरी की पूरी फूड जो है रिक्वायरमेंट फुलफिल होती है, क्रॉप खराब नहीं होनी चाहिए एनी how, ठीक है। तो उस पर कोई भी कीड़ा, कोई भी फंगस, कोई भी माइक्रोब, कोई भी बैक्टीरिया, कुछ भी नहीं लगना चाहिए।
ठीक है, अगर किसी पर्टिकुलर क्रॉप पर स्पेसिफिकली ये वाला माइक्रोब आके लग ही जाता है जो इसे खराब करता है, तो आपके लिए वो क्या है, वो आपके लिए अनडिजायर्ड ऑर्गेनिज्म है, आपको वो नहीं चाहिए। ठीक है, अनवांटेड ऑर्गेनिज्म है, आपको क्रॉप पे वो ऑर्गेनिज्म नहीं चाहिए, बाकी एग्जिस्ट करे दुनिया में बढ़िया करे कोई दिक्कत नहीं, क्रॉप पे नहीं चाहिए। तो आप क्या करोगे, आपके लिए वो क्या है, पेस्ट। आपके लिए वो क्या है, पेस्ट। ठीक है, क्यों? क्योंकि वो आपकी क्रॉप को खराब कर देगा, आप नहीं चाहते ऐसा होना। तो अब आप क्या करोगे, आप सोचोगे, फार्मर्स सोचेंगे कि इस पेस्ट को मारना पड़ेगा या फिर पहले ही कुछ ऐसा कर दे कि ये पेस्ट यहां पर ग्रो ही ना करे, ये पेस्ट यहां पर आए ही ना, और अगर आ गया है तो फिर भाई मारना पड़ेगा क्योंकि क्रॉप को बचाना इज मोर इंपॉर्टेंट। ठीक है, तो वो सारे ऑर्गेनिजम्स या वो सारे केमिकल्स, ठीक है, देखो किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को रोकने के लिए या अगर ग्रोथ हो गई है तो उसे मारने के लिए केमिकल्स भी यूज किए जाते हैं, उनको भी हम कहते हैं क्या, फर्टिलाइजर्स। ठीक है, और क्या यूज किए जाते हैं, कोई दूसरा इंसेक्ट भी यूज किया जा सकता है, कोई दूसरा ऐसा ऑर्गेनिज्म भी यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि इल्लियां, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं कि इल्लियां, हम नहीं चाहते कि हमारी क्रॉप के आसपास कोई भी इल्लियां लग जाए और वो पूरी की पूरी क्रॉप को खा जाए, तो हम क्या करें, इल्लियों को मारने के लिए हम कोई केमिकल भी स्प्रे कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन ये सब चीजें मैं अभी आपको उतना नहीं बता रही हूँ। देखो हम वहां पर उस अप्रोच पे नहीं जा रहे अभी के केमिकल फर्टिलाइजर का ये नुकसान होता है, ये होता है, ये होता है, ये सारा तो पढ़ा हुआ है, ये सारा तो पढ़ लिया हमने। ठीक है, बात अपन कर रहे हैं अभी कहाँ, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट पढ़ के आए हो ना जूनियर क्लासेस में, ठीक है, वहां ये सब कुछ पढ़ा है। अभी बात कर रहे हैं हम क्या कि हमें किसी इंसेक्ट को कंट्रोल करने के लिए, किसी पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए हमारे पास केमिकल्स भी अवेलेबल है, या तो केमिकल स्प्रे कर दिया जाएगा या फिर क्या कर दिया जाएगा, या फिर किसी ऐसे इंसेक्ट को वहां पर उस फील्ड में इंट्रोड्यूस करवा दिया जाए जो आपकी क्रॉप को तो नहीं खाएगा, उसको क्रॉप को खाने में इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि वो प्लांट्स खाता ही नहीं है, वो खाता है क्या, इंसेक्ट्स, वो खाता है क्या, इंसेक्ट्स, तो वो उन इंसेक्ट्स को खाएगा। तो अब आप समझो कि किसी ऐसे ऑर्गेनिज्म को अगर आपने वहां पर इंट्रोड्यूस कर दिया जो उन सारे इंसेक्ट्स को खा ले जो प्लांट खा रहे थे, तो आपका क्रॉप भी बच गया, इंसेक्ट्स भी कंट्रोल हो गए, इंसेक्ट्स भी कंट्रोल हो गए। तो बस यही वो मैकेनिज्म है जिसे हम कह रहे हैं कि बायो कंट्रोल, मतलब लिविंग का कंट्रोल, वो लिविंग जो नुकसान कर रहे हैं, जो हमारी क्रॉप को पर्टिकुलर जो भी हमारा डिजायर्ड टारगेट है उसे नुकसान पहुंचा रहे हैं, उन्हें कंट्रोल करने के लिए हमने यूज किया किसे, एक और लिविंग को। ठीक है, तो वो क्या हो गया, माइक्रोब। ठीक है, तो यहां पर आपको ये बात पढ़नी है कैसे, अब जैसे इल्ली और मेंढक का एग्जाम्पल हम लें तो यहां पर ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं, बड़े। आपको पढ़ना है क्या, microbes के बारे में, आपको पढ़ना है किसके बारे में, microbes के बारे में। तो अब समझ आया आज आपको पढ़ना है कि कैसे लिविंग को कंट्रोल करने के लिए, वो लिविंग जो आप नहीं चाहते ग्रो करे उसे कंट्रोल करने के लिए आप किसी दूसरे लिविंग को भी यूज कर सकते हो। बस यही आपको इस पूरे लेक्चर में आज पढ़ना है, ठीक है। इसके कौन कौन से सिनेरियोज आएंगे, कहाँ कहाँ पर ये कंडीशन एग्जिबिट होती है, किस तरह से होती है, कौन सा माइक्रोब किस तरह के ऑर्गेनिज्म को मार देता है, मारता है या उसकी ग्रोथ को रिड्यूस कर देता है या फिर पॉज कर देता है, क्या सारी ये चीजें हैं, बस आज आपको यही पढ़ना है। क्लियर है? आज का मोटिव क्लियर है, आज का डायरेक्शन, आज का गोल क्लियर है कि आपको क्या पढ़ना है, क्या सीखना है, क्या जानना है इस लेक्चर में। यहां तक अगर चीजें क्लियर है तो बस अब इसी अप्रोच के साथ स्टार्ट करते हैं पढ़ना Biocontrol Agents को। See, biocontrol refers biocontrol refers to the use of biological methods for controlling plant diseases and pest. Biocontrol का मतलब ही होता है बायोलॉजिकल मेथड्स को यूज करना ताकि आप पेस्ट को क्या कर सको, कंट्रोल कर सको, ठीक है। बायो कंट्रोल का मतलब ही होता है बायोलॉजिकल मेथड्स को यूज करके पेस्ट को कंट्रोल करना, ठीक है। किसको यूज करना है बेटा? बायोलॉजिकल मेथड्स को, ठीक है। यहां पर आप कोई दूसरा अदर मेथड यूज नहीं करोगे कि ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, कोई फिजिकल और कोई दूसरा मेथड नहीं, बायोलॉजिकल लिविंग चीजों को यूज करना है। आजकल की अगर हम कंडीशन की बात करें मॉडर्न सोसाइटी में ये जो प्रॉब्लम है वो कैसे टैकल की जा रही है? By the use of chemicals, जो मैंने अभी कहा, by use of insecticides and pesticides, ठीक है। आजकल मॉडर्न सोसाइटी में इन प्रॉब्लम्स को कैसे रिजॉल्व किया जा रहा है फटाफट से, मतलब जैसे ही ये प्रॉब्लम सामने आई फटाफट से लोग भाग जाते हैं दुकानों की तरफ, लेके आ जाते हैं इंसेक्टिसाइड, लेके आ जाते हैं पेस्टिसाइड, ठीक है। बायो कंट्रोल की तरफ ध्यान बहुत कम जाता है, मैक्सिमम अप्रोच लोग यूज करने लग जाते हैं क्या। हालांकि ये मैं अगर बात करूँ ना कुछ वक्त पहले तक की है, अब तो काफी अवेयरनेस आ गई है कि केमिकल से कितना नुकसान हो रहा है, ठीक है, अब तो काफी अवेयरनेस आ गई है। पर भाई बात अगर हम करें तो अभी भी यूज तो हो ही रहा है ना इंक्रीजिंगली और कंपैरेटिवली मोर, तो बात तो वही करेंगे। मॉडर्न सोसाइटी में ये जो प्रॉब्लम है इसको कैसे टैकल किया जाता है? केमिकल का यूज करके। केमिकल्स का यूज अगर करके बात हो रही है तो क्या कहते हैं उन्हें हम? इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, इन्हें यूज कर लेते हैं, ठीक। और अगर हम बात करें अब इनके इफेक्ट की कि जो इन्हें यूज कर लेते हैं तो ये किस तरह से अफेक्ट करते हैं, क्या फायदा देते हैं और कितना नुकसान पहुंचाते हैं। See, these chemicals are toxic and extremely harmful. ये सारे केमिकल्स जिनसे बने हुए हैं ये इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स, ये सारे केमिकल्स जिनसे बने हुए हैं ये इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स, ये क्या करते हैं? ये बहुत ज्यादा टॉक्सिक होते हैं और बहुत ज्यादा हार्मफुल भी होते हैं, ठीक है। ये बहुत ज्यादा टॉक्सिक और बहुत ही ज्यादा हार्मफुल होते हैं। इन इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड को अगर कभी आपने स्प्रे करते हुए देखा होगा, आपको ये सारी चीजें विद इमेजेस पढ़ाई गई थी क्लास एट्थ में, ठीक है, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, वहां पर आपको दिखाया गया था कि कैसे वो पर्सन जो इस चीज़ को स्प्रे कर रहा है फील्ड में, वो क्या करता है, पूरा एक मास्क लगाता है, पूरा अपनी बॉडी को कवर करता है, अपने हैंड्स को कवर करता है कि गलती से भी वो जो स्प्रे कर रहा है वो स्प्रे का कुछ भी स्प्रिंकल होके अगर उसकी बॉडी पे आ गया, उसकी आईज पे चला गया, उसकी नोज में चला गया, उसने इनहेल कर लिया, तो उसे बहुत दिक्कतें हो सकती हैं, बहुत सारे एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं, बहुत सारे इन्फेक्शंस हो सकते हैं, डिजीजेस हो सकती हैं, ठीक है। तो उन सारी इफेक्ट्स की अगर आप बात करो तो वो क्यों हो रहे हैं, क्योंकि ये केमिकल्स बहुत टॉक्सिक होते हैं और बहुत एक्सट्रीम लेवल पे, मतलब मॉडरेट लेवल की बात नहीं हो रही, एक्सट्रीमली हार्मफुल ये केमिकल्स होते हैं, ठीक है। तो human beings and animals alike and have been polluting our environment, soil, ground water, fruits, vegetables and crop plants. और ये इनकी अगर हम बात करें, इनका जो मेथड ऑफ एक्शन है ये बहुत ज़्यादा टॉक्सिक है, बहुत ज़्यादा हार्मफुल है, सबको नुकसान पहुंचाते हैं, ह्यूमन बींग्स को भी और एनिमल्स को भी। मतलब अगर किसी इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड को स्प्रे किया है, ठीक है, और उस चीज़ को अगर उस वाली ग्रास को या उस वाली पर्टिकुलर चीज़ को किसी ने ऑर्गेनिज्म ने खा लिया, ठीक है, उस इंसेक्टिसाइड या पेस्टिसाइड को उसने खा लिया, तो उस ऑर्गेनिज्म को, फॉर एग्जाम्पल गाय आई, उसने वो खा लिया, घास खा ली उसने, वो फसल खा ली, कुछ भी खा लिया, तो उस एनिमल को भी बहुत उससे आ, क्या होता है, हार्मफुल इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि ये केमिकल्स हैं ही इतने ज़्यादा हार्मफुल, हैं ही इतने ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल पे टॉक्सिक कि भाई इसे कोई भी खा लेगा, ह्यूमन बीइंग अगर इनहेल कर लेगा, अगर उसको एनिमल खा लेगा तो उन्हें दिक्कत होती ही है। इसीलिए तो ये जितने भी सारे इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड अगर स्प्रिंकल करके बने जो फसल उगाई जाती है, तभी कहा जाता है कि इन सबको बहुत ज़्यादा वॉश करना पड़ेगा, हाँ बहुत ही ज़्यादा क्लीन करना पड़ेगा, तब आप उसे खा सकते हो। अगर उस पर इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड लगा हुआ है, केमिकल लगा हुआ है और डायरेक्टली आपने उस फूड को, उस वेजिटेबल को, उस ग्रीन वेजिटेबल को खा लिया, ठीक है, डायरेक्टली कंज्यूम कर लिया अगर बिना वॉश किए, तो बहुत ज़्यादा हार्मफुल होने वाला है आपके लिए, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है कि इन सबको क्या करने की ज़रूरत है, वॉश करके खाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये सारी चीज़ें अब यूज़ की ही जाती हैं। बहुत रेयरली कहीं पर ऐसा होता है कि आपको ऐसे प्रोडक्ट्स मिल जाएं जिसमें केमिकल स्प्रे ना किए गए हों, ठीक है, ये बहुत रेयर हो चुका है आजकल। अब क्या ये सिर्फ हम लोगों को ही नुकसान पहुंचा रहा है? क्या ये सिर्फ ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स को ही नुकसान पहुंचा रहा है? बिल्कुल नहीं। सिर्फ ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स को ही नहीं, ये हमारे एनवायरनमेंट को भी इक्वली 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 हार्म कर रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा पोल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं। जिस सॉइल में, ठीक है, जिस सॉइल में इन इंसेक्टिसाइड और पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया जाता है, उसकी फर्टिलिटी जो है वो बहुत अफेक्ट होती है इनकी वजह से, इन केमिकल्स की वजह से, ठीक है।
वहां पर उस पूरे एरिया में जो ग्राउंड वाटर होता है उसमें भी ये क्या हो जाते हैं, डिसॉल्व हो जाते हैं, और वो पूरा का पूरा ग्राउंड वाटर भी क्या हो जाता है, पोल्यूट हो जाता है। वो पूरा ग्राउंड वाटर पोल्यूट हो जाता है। आप समझ रहे हो कि कोई ऐसी चीज जो उस वक्त एक डिजायर्ड रिजल्ट तो आपको दे दे रही है कि फॉर एग्जाम्पल उसने उन इल्लियों को वहां पर ग्रो होने से रोक दिया उस पालक की पूरी खेती में। फॉर एग्जाम्पल पालक का खेत है, ठीक है, उसने पर्टिकुलर काइंड ऑफ इल्ली को वहां पर ग्रो होने से रोक दिया, लेकिन क्या फायदा इस तरह का एक मेथड यूज करने से? उसके लिए मेथड तो हमारे पास दूसरा भी अवेलेबल है ना, जो हमारी ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हैं, ठीक है, जिनके बारे में हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, उन ट्रेडिशनल मेथड्स को भी तो हम यूज कर सकते थे, लेकिन हमने क्विक इफेक्ट के चक्कर में ऐसे केमिकल को यूज कर लिया जिससे ठीक है इंसेक्ट्स मर गए, लेकिन अब वो प्लांट भी इतना हार्मफुल हो गया है कि उसे वॉश किए बिना आप प्रॉपर और फिर खा नहीं सकते। वो प्लांट अगर किसी और ने खा लिया तो वो एनिमल भी क्या होगा, उसके इफेक्ट्स को भुगतेगा। हमने अगर उसको बिना वॉश किए खाया तो हम भी भुगतेंगे। अगर जिसने स्प्रे किया है, अगर उसके आ, गलती से भी उसने उस केमिकल को इनहेल कर लिया तो उसे भी दिक्कतें होंगी, ठीक है। वहां जिस पूरे फील्ड में स्प्रे किया गया है उसकी सॉइल अफेक्ट हो जाएगी, वहां का ग्राउंड वाटर अफेक्ट हो जाएगा। तो आपको नहीं लगता कि जो ये बेनिफिट हमें प्रोवाइड कर रहे हैं उसके बदले में बहुत ज्यादा ही नुकसान कर दे रहे हैं? मतलब बेनिफिट यहाँ और नुकसान यहाँ। हाँ, अगर इन केमिकल्स को यूज किया जा रहा है तो जो बेनिफिट मिल रहा है ऑब्वियसली बेनिफिट मिल रहा है, ठीक है, इंसेक्ट जा रही हैं, लेकिन जो नुकसान हो रहा है वो तो यहाँ पहुंच गया। तो ये लेवल अगर यहाँ तक भी होता तो ठीक था, लेकिन इस लेवल पे किसी चीज को यूज करना तो I think it's a bad deal, right. ये uh, क्यों हम करें ऐसा, क्यों करें जब हमारे पास दूसरे मेथड्स अवेलेबल हैं? हाँ, कुछ अवेलेबल ही नहीं होता, कोई ऑप्शन ही नहीं होता तो बात अलग थी, ठीक है। हमारे पास ऑप्शंस तो अवेलेबल हैं जो ट्रेडिशनली यूज किए जा रहे थे, हमेशा से तो केमिकल्स बने हुए नहीं है, पहले से तो कुछ और मेथड्स को यूज किया जा ही रहा था, और वही मेथड्स, वही ट्रेडिशनल मेथड्स आते हैं आपके बायोलॉजिकल मेथड्स में, वही ट्रेडिशनल मेथड्स आते हैं किसमें, बायोलॉजिकल मेथड्स में, जिसी जिसमें किसी लिविंग को ही यूज किया जाता है दूसरे लिविंग के लिए, ठीक है, लिविंग को ही यूज किया जाता है दूसरे लिविंग को कंट्रोल करने के लिए। वो है आपके बायोलॉजिकल मेथड्स जिनके बारे में आपको आज पढ़ना है, ठीक है। चलो देखते हैं। Our soil is also polluted through our use of weedicide to remove weeds, ठीक है। ये इंसेक्ट्स को रिमूव करने के लिए जो इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड यूज किए जाते हैं, इसके अलावा एक टर्म और है वीडिसाइड्स, इसके अलावा एक टर्म और है वीडिसाइड्स, यहाँ पर वीड्स को यूज किया जाता है। इसके अलावा एक टर्म और है वीडिसाइड्स, इसमें वीड्स को जो है रिमूव करने के लिए भी केमिकल्स को यूज किया जाता है। वीड्स क्या है? आपने कभी अगर खेत देखा होगा, ठीक है, आपने कभी अगर खेत देखे होंगे, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल पालक का अपन बात कर रहे हैं, है ना, पूरे खेत में पालक उगी हुई है, ठीक है, पूरे खेत में पालक उगी हुई है, और साथ ही साथ वहां पर अगर कुछ ऐसी अनवांटेड सी घास उगने लग जाए, कोई ऐसा पौधा उग जाए जिसकी वहां जरूरत ही नहीं है, गलती से कहीं से कोई हवा में उड़ के सीड आ जाए किसी दूसरी फील्ड का और वो वहां पर ग्रो करने लग जाए, लेकिन हमें उसकी जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि हम जो फील्ड बना रहे हैं, मेंटेन कर रहे हैं, वो किसकी है? पालक की। अब वहां पर कोई अनवांटेड सी फसल उगने लग जाए, कोई अनवांटेड सा बीच बीच में कोई दूसरा पौधा उगने लग जाए, अनवांटेड सी बीच में कोई घास उगने लग जाए, तो ये सब क्या करेंगे? ये सब उग रहे हैं ना, ग्रो कर रहे हैं ना, तो मतलब मिट्टी से पोषण खींचेंगे और वो हमें वहां नहीं देना। पोषण हमारा अगर कोई दूसरी चीज अनवांटेड चीज ग्रो करेगी तो उसमें वेस्ट होगा ना। हम तो चाहते हैं कि मिट्टी का सारा पोषण किसको मिले? पालक को मिले, क्योंकि हम खेती कर रहे हैं किसकी? पालक की, ठीक है। तो इसलिए यहां पर ये जितने भी एक्स्ट्रा पौधे आए, ये जितनी भी एक्स्ट्रा घास उग गई, सारे अनवांटेड प्लांट्स, सारे ही अनवांटेड प्लांट्स या ग्रासेस कहलाएंगे क्या? वीड्स, है ना। ये बिल्कुल सिंपल डेफिनेशन है आपकी क्लास एट्थ वाली, एट्थ वाला चैप्टर याद कर लो, क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, वहां सब पढ़ा हुआ है, ठीक है। अब देखो ये जितने भी अनवांटेड, ठीक है, ये जितने भी अनवांटेड से प्लांट, अनवांटेड सी ग्रासेस, ये सब कहलाएंगी क्या? वीड्स कहलाएंगी। क्यों? क्योंकि ये अनवांटेड है, हम नहीं चाहते उन्हें उस फील्ड में ग्रो करवाना। हम जिस डिजायर्ड खेती को करना चाहते हैं, जैसे हम पालक की खेती करना चाहते हैं, तो उस फील्ड की पूरी न्यूट्रिशन, उस सॉइल की पूरी न्यूट्रिशन पालक को ही मिले ना यार, कोई और क्यों लेकर जाए? कोई और लेके जाएगा तो नुकसान होगा ना, पालक उतनी नहीं ग्रो कर पाएगी, वो न्यूट्रिशन पालक को मिलना चाहिए। हाँ सही बात है। तो ये सब क्या कहलाएंगे? वीड्स। तो इन्हें भी रिमूव करना होता है, इन्हें भी रिमूव करना होता है। तो वीड्स को मारने के लिए भी केमिकल यूज किए जा रहे हैं। आप समझो कितने केमिकल्स वीड्स को मारने के लिए भी, मतलब एक ऐसा डिज, मतलब डिजाइंड इस तरीके से किया जाता है इन केमिकल को कि सिर्फ पालक को छोड़ के दूसरा जो हो गया उन सबको वो मार दे, उन सब की ग्रोथ को वो इनहिबिट कर दे। ऐसे होते हैं, इस तरह के होते हैं वो केमिकल्स जिन्हें कहते हैं वीडिसाइड्स, कि वो स्पेसिफिकली अगर पालक का खेत है तो पालक को छोड़ के बाकी सबको नहीं उगने देंगे, उन सबको जला देंगे, मार देंगे, उनकी ग्रोथ को रोक देंगे, डैमेज कर देंगे, ताकि वो मिट्टी का न्यूट्रिशन जो है वो ना खींचे। ठीक, तो इसे कहते हैं वीडिसाइड्स। ये भी केमिकल्स हैं, ठीक है। तो वीड्स को ग्रो करने से रोकने के लिए या फिर ग्रो कर चुके हैं तो उनकी ग्रोथ को रोकने के लिए या फिर उनकी प्लांट अगर जो भी उग चुकी है उसको डैमेज करने के लिए, ठीक है, मारने के लिए। साइड्स का वर्ड हमेशा, ये जो साइड्स है ना, इसका मतलब हमेशा होता है मारना, है ना, इसका मतलब होता है कि हमेशा किल करना। तो वीडिसाइड्स मतलब वीड्स को किल करने वाले केमिकल्स को भी यूज किया जाता है और ये भी सॉइल को बहुत ज्यादा हार्म पहुंचाते हैं, ये भी उसकी फर्टिलाइजिंग कैपेसिटी को क्या करते हैं, बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है। तो ये हुई बात हमारी इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड और वीडिसाइड की कि भाई ये सारे तो मैम केमिकल्स हैं जो कि यूज किए जा रहे हैं किसमें, मॉडर्न सोसाइटी में। इन सबसे पहुंच रहा है क्या बहुत ज्यादा नुकसान, ह्यूमंस को भी, एनिमल्स को भी, सॉइल को भी, वाटर को भी, मतलब पूरे के पूरे एनवायरमेंट को, है ना, पूरे के पूरे एनवायरमेंट को, humans, animals, soil, water, everything, हर चीज को नुकसान पहुंच रहा है एक उस डिजायर्ड रिजल्ट के क्विक मिल जाने के अलावा, ठीक है। जिस डिजायर्ड रिजल्ट के लिए उसको यूज किया जा रहा है उसके क्विक रिजल्ट के अलावा बाकी हर चीज में नुकसान हो रहा है, ठीक है, हर चीज में। ओके, तो ये कहानी तो हो गई आपकी यहां तक।
अब देखेंगे इसमें biological control of pest and diseases, कि इन सारे पेस्ट और डिजीजेस का बायोलॉजिकल कंट्रोल क्या है। ठीक है, अगर हम इतनी ही दिक्कतें लग रही हैं हमें केमिकल्स में, तो केमिकल्स को यूज करने की जरूरत ही क्यों पड़ी? अगर कोई दूसरा मेथड अवेलेबल होता और वो होता उतना अच्छा, ठीक है, तो नहीं किया जाता। क्यों ये सब कुछ स्टार्ट हुआ, कैसे स्टार्ट हुआ केमिकल्स का आना? ठीक है, तो पहले शुरुआत कर लेते हैं कि पहले क्या था। पहले क्या था, बायोलॉजिकल कंट्रोल ही किया जाता था। ठीक है, पहले सिर्फ यही था, केमिकल्स तो बाद में आए। तो बायोलॉजिकल कंट्रोल कैसे होता था पहले ये जान लेते हैं। ठीक है, उसके बाद देखेंगे आगे की कहानी। बायोलॉजिकल कंट्रोल देखेंगे, biological control of pests and diseases in agriculture. There is a method of controlling pest that relies on natural predation rather than introduced chemicals. ठीक है, एग्रीकल्चर में <coughs> एग्रीकल्चर में एक मेथड है जिससे पेस्ट को कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, और ये कंप्लीटली नेचुरल प्रेडेशन के ऊपर बेस्ड है, ना कि किसी भी दूसरे केमिकल के ऊपर। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया कि इल्ली है, ठीक है, वो ग्रो कर रही है, तो आप वहां पर मेंढक को इंट्रोड्यूस कर दो। अब मेंढक प्लांट तो खाएगा नहीं, मेंढक का काम है इल्लियों को खाना, तो वो इल्ली ही खाएगा। ठीक है, तो मेंढक के प्लांट में होने से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, फील्ड में होने से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि वो इल्ली खाएगा, प्लांट नहीं खाएगा। ठीक है, और इल्लियां भी गायब हो जाएंगी और आपको कोई ऐसा केमिकल भी यूज नहीं करना पड़ेगा जिसकी वजह से आपकी सॉइल खराब हो जाए, आपका पानी पोल्यूट हो जाए, या फिर वो पूरी की पूरी प्लांट में कोई दिक्कत आए। कोई केमिकल वाला जो हार्मफुल इफेक्ट है वो सब आपको नहीं फेस करना पड़ेगा। ठीक है, तो प्रेडेशन ये क्या हुआ, ये मैकेनिज्म क्या हुआ, नेचुरल प्रेडेशन। एक ऐसा ऑर्गेनिज्म हमने वहां छोड़ दिया जो उन सबका शिकार कर ले, तो this will be called as natural predation. किसके ऊपर बेस्ड है ये बायो कंट्रोल? नेचुरल प्रेडेशन के ऊपर, कि कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म आपको वहां इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा जो उसे क्या करता हो, उसका नेचुरली नेचर में जो एग्जिस्ट करती है ना फूड साइकिल, कि कौन किसका शिकार करेगा, कौन किसे खाएगा, बस वहीं से। ठीक है, कि नेचुरली जो उसका प्रेडेटर है, जो उसका शिकार करता है, उसे वहां इंट्रोड्यूस करना है। That will be called as biocontrol agent और बायो कंट्रोल ऑफ पेस्ट। ठीक है, ये वो मेथड है। तो मतलब किस मैकेनिज्म पर बेस्ड है बायो कंट्रोल या बायोलॉजिकल कंट्रोल? नेचुरल प्रेडेशन के ऊपर बेस्ड है। कभी भी अगर आपसे कोई भी पूछेगा कि कौन से प्रिंसिपल पर बेस्ड है बायोलॉजिकल कंट्रोल ऑफ पेस्ट, तो it is based on it is based on natural predation. Clear है इतनी बात? अब देखेंगे, A key belief of the organic farmer is that biodiversity furthers health. ठीक है, एक अगर हम ऑर्गेनिक फार्मर की बात करें जो कंप्लीटली नेचुरल मेथड्स को यूज़ कर रहे हैं, जो केमिकल्स को यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मर्स यही मानते हैं कि जो बायोडाइवर्सिटी है ये कंप्लीटली हमें एक अच्छी हेल्थ प्रोवाइड करती है। हर तरह के ऑर्गेनिजम्स अवेलेबल हैं। ठीक है, अगर कोई ऑर्गेनिज्म जो है वो हर एक लाइफ का जो बैलेंस बना हुआ है, इकोसिस्टम का जो बैलेंस बना हुआ है, यहाँ पर हर एक चीज़ का जो बैलेंस बना हुआ है कि इंसेक्ट्स एक लिमिटेड में है, ठीक है, हर इंसान जो हर एक तरह का ऑर्गेनिज्म जो अपनी लाइफ साइकिल क्या कर पा रहा है, एक अपनी लिमिट के साथ एग्जिबिट कर पा रहा है। ऐसा नहीं कि एक कोई बहुत ज़्यादा एक्सीड कर रहा है और दूसरा कोई बिल्कुल ही दबता जा रहा है, उसको क्या कहेंगे, उसको क्या कहेंगे? जैसे डायनासोर, एक टाइम पे डायनासोर ही डायनासोर फैल गए थे, ठीक है, उनको शिकार करने वाला कोई बचा ही नहीं था। तो ऐसी वाली कंडीशंस यहाँ डेवलप ना होने का रीजन क्या है कि साइकिल प्रॉपर चल रही है। जो हम फूड साइकिल, फूड चेन पढ़ के आए हैं जूनियर क्लासेस में, मतलब वो साइकिल प्रॉपर चल रही है, ठीक है, हर तरह के ऑर्गेनिज्म बराबर तरीके से हैं, इतने सफिशिएंट मात्रा में हैं कि वो अपने नीचे वालों को क्या कर सकें, खा सकें, ठीक है, और वो भी क्या कर सकें, सर्वाइव कर सकें उनसे नीचे वालों को खा के। तो ये अपनी फूड साइकिल वाली कहानी है। बस यही उन्होंने कहा कि ऑर्गेनिक फार्मर इस बात को अच्छे से मानता है, अच्छे से इस चीज़ को यकीन करता है इस बात में कि भाई ये जो बायोडाइवर्सिटी है, इतने टाइप के जो ऑर्गेनिजम्स अवेलेबल हैं, ये सब हमारी हेल्थ को केटर करते हैं, हमारी लाइफ की सारी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने का हमारे पास इन्हीं में से सोल्यूशन अवेलेबल है, अगर हम बहुत ज़्यादा क्विक इफेक्ट की चक्कर में केमिकल पे ना जाएं, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, क्या क्या है वो धीरे धीरे आपको मिलेगा पढ़ने को आज, ठीक है। Now the more variety a landscape has, the more sustainable it is. जितनी ज्यादा वैरायटी उतना ज्यादा सस्टेनेबल, जितनी ज्यादा वैरायटी उतना ज्यादा सस्टेनेबल, जितनी ज्यादा वैरायटी उतने ज्यादा ऑप्शंस अवेलेबल। तो द ऑर्गेनिक फार्मर, फाइनली बढ़ रहे हैं हम किस तरफ, ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग की तरफ बढ़ रहे हैं कि वो क्या होती है और एक ऑर्गेनिक फार्मर क्या यूज करता है, ठीक है, चलो देखेंगे। Organic farmer therefore works to create a system where the insects that are sometimes called pest are not eradicated. ठीक है, इरेडिकेट करने का मतलब होता है उड़ा देना, ठीक है, बिल्कुल सफा कर देना, ठीक, क्या मतलब होता है इरेडिकेट करने का, सफा कर देना, ठीक है, नामो निशान मिटा देना। तो बात हो रही है यहाँ पर organic farmers therefore works to create a system where the insects that are sometimes called as pest, sometimes क्यों पेस्ट, क्योंकि भाई हर जगह थोड़ी वो नुकसान दे रहे हैं। आपको ये बताओ, इल्लियों से आपको बाकी टाइम पे कोई दिक्कत होती है क्या? हाँ, जिए वो पूरी धरती पे, कोई भी कोई दिक्कत की बात है क्या? आप भी एनिमल हो, वो भी एनिमल है, उनको भी जीने का हक है, जीने दो, कोई दिक्कत नहीं। हमें इल्लियों से दिक्कत तब होती है जब वो हमारी फसल खा जाए, हाँ, क्योंकि वहां हम बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, वो फसल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां हम कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, तब वो इल्ली हमारे लिए पेस्ट बनती है। अदरवाइज वो बढ़िया ऑर्गेनिज्म है, बहुत सुंदर लगती है, घूमने दो उसको, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो वो पेस्ट हमारे लिए कब बनती है, जब वो हमारी किसी अच्छी चीज को नुकसान करे, उसे हार्म पहुंचाए, ठीक है। तो इसलिए समटाइम्स कॉल्ड एज पेस्ट, हमेशा पेस्ट नहीं है वो लोग कि भाई हमेशा बस जहां दिखे वहीं मार दो इल्ली को, तो हमेशा थोड़ी दिक्कत है हमें उससे, हमें उससे दिक्कत सिर्फ तब है जब वो हमारी चीज का नुकसान करे, ठीक है। तो that is why the insects which are sometimes called as pest. आप समझ रहे हो, आपको एक एक वर्ड यहां पर समझते चलना है कि समटाइम्स ही क्यों बोला, ठीक है, समटाइम्स ही बोला तो क्यों बोला, अगर आपने उसका भी रीजन निकाल लिया, बस इस अप्रोच के साथ पढ़ा कि ऐसा कहा है तो क्यों कहा है ncert ने, ये लिखा है तो क्यों लिखा है ncert ने, बस इस ये क्या लिखा है, क्यों लिखा है, कैसे लिख दिया, क्या रीजन है, ये क्या, क्यों, कैसे, कब, अगर आप अपने आप से बार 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 पूछते रहोगे, और इसी अप्रोच से मैं आपको पढ़ाती भी हूँ, हर लाइन हर सेंटेंस हम ncert का रीड करते हैं और उसको ऐसे ही डिकोड करते हैं कि क्या लिखा है, क्यों लिखा है, इतना ही क्यों लिखा, ऐसे क्यों लिखा, ऐसे क्यों नहीं लिखा, इसी से मिल जाता है आपको उसके आसपास का पूरा नॉलेज। जो आप लोग को अगर कहीं मतलब मैक्सिमम स्टूडेंट को तो मैंने देखा है इस मिथ को फॉलो करते हुए, अगर आप में से भी किसी को है तो आज इसे ब्रेक कर लेना। कौन सी मिथ, कौन सी मिथ? मैक्सिमम स्टूडेंट्स को लगता है कि ncert में जितना लिखा होता है, ठीक है, यस ncert हर जगह फॉलो की जाती है, हाँ हर सारे एग्जाम्स में लिखा होता है एलिजिबिलिटी में, ठीक है, एलिजिबिलिटी सिलेबस में लिखा होता है आपके कि ncert को आपको प्रेफर करना है, इलेवेंथ ncert, ट्वेल्थ ncert, लेकिन फिर आप लोग को लगता है कि ऐसा है नहीं, ठीक है, आता तो कुछ उससे ऊपर भी है, उससे ऊपर भी होता है, थोड़ा सा एडवांस भी पढ़ना पड़ता है, थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ता है, वरना एक्स्ट्रा वाले क्वेश्चंस हमसे कैसे बनेंगे, हाई डिफिकल्टी वाले लेवल वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमसे कैसे बनेंगे। हाँ, मैं आपसे अभी स्पेसिफिकली अगर बात करूँ तो कॉम्पिटिशन एग्जाम्स की बात कर रही हूँ, नीट की बात कर रही हूँ, ठीक है, वहां पर आप लोग को ये लगता है कि नहीं मैम एक्स्ट्रा भी पढ़ना पड़ता है। बात अगर आप थोड़ा सा डेप्थ में जाओ के समझोगे, ठीक है, सबको नहीं समझ आएगी, जो लोग बिल्कुल भ्रम में दौड़ रहे हैं, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट्स इस भ्रम में दौड़ रहे हैं कि हम तो एक्स्ट्रा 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 करके ये राइटर, ये राइटर, ये बुक, वो कलेक्शन ढेर लगा लिया हमने, पूरी टेबल भरी हुई है हमारी ये मोटी मोटी बुक से, तो भाई उनके लिए ये बात बिल्कुल नहीं है, क्योंकि उन्हें समझ अगर आनी होती तो वो ये सब कर ही नहीं रहे होते। बात है ये उन लोगों के लिए जिन्हें ncert पर पूरा भरोसा है, ये बात सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है कि ncert को अगर आप इस अप्रोच से पढ़ रहे हो कि समटाइम्स लिखा तो क्यों लिखा, ऐसा लिखा तो क्यों लिखा, ये लिखा है तो इसके पीछे कारण क्या, अगर इस क्यूरियोसिटी के साथ आप पढ़ रहे हो और सिर्फ ncert पे भरोसा रख के पढ़ रहे हो तो आपको कुछ भी बहुत एक्स्ट्रा करने की और बहुत सारी एक्स्ट्रा बुक्स को जा जाके पकड़ने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं है। आप जो इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रहे हो, अगर इलेवन ट्वेल्थ में पूरी अवेयरनेस के साथ पढ़ रहे हो तो बिल्कुल जरूरत नहीं है कि आपको अलग से कुछ और भी मटेरियल्स को बिल्कुल ऐसे पकड़ पकड़ के खाना पड़ेगा सबको कि ये भी खाना पड़ेगा, ये भी खाना पड़ेगा, ऐसे कैसे चलेगा, ऐसे कैसे पॉसिबल है, ये सारी चीजें गलत हैं भाई। ncert मतलब ncert, पूरा भरोसा करो, पूरी क्यूरियोसिटी के साथ पढ़ो, हर एक लाइन, हर एक सेंटेंस, हर एक टर्म को अच्छे से समझ के पढ़ो, सब कुछ मोर देन इनफ है। हर चैप्टर, हर कॉन्टेक्स्ट, सब कुछ मोर देन इनफ है। बस आपकी क्यूरियोसिटी हर वक्त बराबर होनी चाहिए। दो चैप्टर तक तो मेंटेन रही, तीसरे चैप्टर पर रीड कर करके खत्म कर दिया, एक ही रीडिंग लगाई, हाईलाइट नहीं किया, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट नहीं किया, सेकंड और थर्ड टाइम रीड नहीं किया। देखो ncert की बात खास क्या है कि उसमें सब कुछ है, लेकिन एक बार में नहीं मिलता।
है उसमें सब कुछ, पर एक बार में नहीं जाता दिमाग में, आपको उसको मल्टीपल टाइम्स रीड करना पड़ेगा। आपको ये बहुत सारे टीचर्स ने कहा होगा और सारे टीचर इस बात से इक्वली बिलीव करते हैं, मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। ncert को जितनी बार रीड करो, जितनी भी बार रीड करो, हर बार लगेगा कि इसमें से आज कुछ नया मिला, आज कुछ नया मिला, आज तो मैंने इस लाइन को इस तरीके से सोच के देखा ही नहीं था इससे पहले, आज मुझे लगा कि यार इसका मतलब ये भी हो सकता है। तो ये सारी जो अप्रोच है ये आपको तभी मिलेगी जब आप उसे मल्टीपल टाइम रीड करोगे, और ये अप्रोच आपको रखनी पड़ेगी, ठीक है। ये अप्रोच आपको रखनी पड़ेगी, मल्टीपल टाइम्स रीड करना है ncert, प्रॉपर हाईलाइट करना है, प्रॉपर चीजों को नोट डाउन करना है, टर्म्स को समझना है और क्यूरियोसिटी बनाए रखनी है हर चैप्टर हर टॉपिक में इक्वल लेवल पर, वो डाउन नहीं होनी चाहिए, बस वो डाउन नहीं होगी तो कोई दिक्कत नहीं आनी। चलो स्टार्ट करते हैं अपन पढ़ना ऑर्गेनिक फार्मर्स की कहानी। चलिए देखते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग की बातें। <clears throat> क्या किया ऐसा ऑर्गेनिक फार्मर्स ने? See, the organic farmers therefore worked to create a system where the insects that are sometimes called as pests are not eradicated but instead are kept at manageable levels by a complex system of checks and balances with a living and vibrant ecosystem. क्या मतलब हुआ इस बात का? देखो यहाँ तक तो अपन देख चुके थे कि ये जो कभी कभार जिनको अपन जब अपन को नुकसान दे रहे हैं तब अपन जिन इंसेक्ट को पेस्ट कह रहे हैं, इन्हें पूरी तरीके से तो गायब नहीं करेंगे ना, पूरी तरीके से सफाया नहीं करेंगे इनका, बट किया जाएगा क्या, इन्हें एक मैनेजेबल लेवल पर लाकर मतलब मेंटेन किया जाएगा। इनका एक लेवल कि हाँ भाई जितना मैनेज हो सके उतना लेवल मेंटेन कर लो, पूरी तरीके से गायब करने की क्या जरूरत है, उनकी भी तो इंपॉर्टेंस है कि नहीं है साइकिल में। हाँ जो पूरी की पूरी साइकिल है आपकी, उस साइकिल में उनकी भी कुछ इंपॉर्टेंस है भाई। हाँ अदरवाइज उनके ऊपर शिकार करके जीने वाले लोग कैसे जिएंगे, तो आप वो भी नहीं कर सकते। अब उन्हें क्या करो, एक मैनेजेबल लेवल पर लाके कंट्रोल करके रख लो। कैसे? एक कॉम्प्लेक्स सिस्टम उसके लिए डेवलप करना पड़ेगा जहां पर प्रॉपर तरीके से आप उसको चेक कर सको कि हाँ अभी तक इनकी जो मात्रा है वो नुकसान देने वाली मात्रा से कम है, तब तक ठीक, जैसे ही इसकी मात्रा अगर बढ़ने लगे तो फिर करो कुछ ना कुछ उपाय। ऐसे इस चीज को क्या करते रहना पड़ेगा, चेक करते रहना पड़ेगा, रेगुलेट करते रहना पड़ेगा। अब क्या मतलब है इस बात का, कैसे होगा ये सब, सुनो जरा। देखो, contrary to the conventional farming practices which often use chemical methods to kill both useful and harmful life forms indiscriminately, this is a holistic approach that seeks to develop an understanding of the webs of interaction between the myriad of organisms that constitute the field fauna and flora. क्या मतलब हुआ इस पूरी की पूरी heavy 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 lines का? मतलब हुआ ये कि जो फील्ड के ऊपर पाई जाने वाली पूरी की पूरी फ्लोरा एंड फौना है, जितने प्लांट्स वहां पाए जाते हैं, जितने एनिमल्स वहां पाए जाते हैं। तो जिस एनिमल की वहां जरूरत है, आप सोचो यार कि आपने अगर किसी केमिकल को स्प्रे किया तो क्या वो सिर्फ और सिर्फ इल्ली को ही मारेगा? क्या वो दूसरे microbes को खराब नहीं करेगा? क्या उसका इफेक्ट दूसरे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पर नहीं पड़ेगा? क्यों सॉइल की फर्टिलिटी चली जाती है? क्योंकि जो microbes इंपॉर्टेंट है उनको भी तो नुकसान करता है। क्यों वहां पर दूसरे ऑर्गेनिजम्स होंगे उन्हें वो क्यों नहीं खराब करेगा भाई? वो कोई ऐसा मतलब ऐसे बिल्कुल पर्टिकुलर इल्ली को ही मारना है, ऐसे ना, बिल्कुल ऐसे निशाना करके सिर्फ इल्ली को ऐसे शूट कर रहा है क्या वो? नहीं, वो तो सारे ऑर्गेनिजम्स को मारेगा। वो जितने भी वहां पर ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट है सबको मार देगा, जिनकी वहां जरूरत भी होगी तो भी मार देगा, जिनके हमें नुकसान नहीं भी होगा तो भी मार देगा। तो ऐसा क्यों करना? जिनकी ऑर्गेनिज्म से सिर्फ नुकसान है सिर्फ उनको टारगेट करके नेचुरल प्रेडेशन को यूज करके आप भी इस मोटिव को सर्व कर सकते हो, rather than using that kind of method जो कि बिना किसी अंतर बिना किसी भेदभाव के सबको उड़ा दे रहा है, कंप्लीटली इरेडिकेट कर दे रहा है। ठीक है, ये कौन करता है? केमिकल वाला। ये नहीं करना। का क्या यूज करना है? ऐसे मेथड को यूज करना है, ऐसी प्रैक्टिसेस को यूज करना है जैसे कह रहे हैं क्या, कन्वेंशनल फार्मिंग प्रैक्टिसेस। क्या कह रहे हैं जिन्हें? कन्वेंशनल फार्मिंग प्रैक्टिसेस जो कि हेल्प करेंगी। ठीक है, ये जो कन्वेंशनल फार्मिंग प्रैक्टिसेस हैं ये हेल्प करेंगे क्या करने में? ये हेल्प करेंगे कि एक टारगेट ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म जिसको खाने वाला कोई प्रेडेटर आपने इंट्रोड्यूस कर दिया, सिर्फ उसको मारेगा, बाकी कोई जीव जंतु को नुकसान नहीं। ठीक है, बाकी किसी दूसरे जीव जंतु जिसे जिसका हमें वहां पर जरूरत भी है, या फिर चलो फायदा भी नहीं कर रहा नुकसान भी कर रहा है तो नहीं कर रहा है तो रहने दो ना उसको, क्यों सबको मारना? हाँ, अगर इस तरह से अगर कंप्लीट इरेडिकेशन करते रहोगे तो जो साइकिल है वो गड़बड़ा जाएगी बच्चों। ठीक है, ऑर्गेनिजम्स की भी एक साइकिल है, food cycle, right, food chain, organisms की साइकिल्स, ये सब हमारी पड़ी हुई है ना जूनियर क्लासेस की कहानियाँ। बस वही यहाँ पर समझते चलो कि जो फील्ड का फ्लोरा एंड फौना है उसे बचा के रखना है। सिर्फ जो टारगेट ऑर्गेनिज्म है, जो पेस्ट बन चुका है उस वक्त हमारे लिए, बात अपन बार बार कर रहे हैं पालक की इल्ली की, तो अगर वो उस वक्त हमारे लिए नुकसानदायक है, बाकी वक्त तो वो भी नहीं है, उस वक्त नुकसानदायक है तो सिर्फ उसको टारगेट करके मारो ना यार, सबको क्यों मारना? सबको मारने के चक्कर में हवा, पानी, मिट्टी, आदमी, जानवर सबको नुकसान दे रहे हो, कहाँ से कोई सेंस है इस बात का? तो केमिकल्स को करो क्या? बाय बाय। यूज करो क्या? ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक का मतलब क्या? नेचुरल प्रेडेशन को यूज करना, ऑर्गेनिज्म को ही यूज करना दूसरे ऑर्गेनिज्म को खा जाने के लिए। ठीक है ना। चलो अब देखते हैं इसके नेक्स्ट पॉइंट्स क्या निकल कर आ रहे हैं। सी, जो ऑर्गेनिक फार्मर होता है, ठीक है, फार्मर होता है, उसके पास क्या होता है, उसका ये व्यू होता है, उसका ये पॉइंट ऑफ व्यू होता है that the eradication of the creatures that are often described as pest is not only possible but also undesirable. ठीक है, बात अपन इसकी ये नहीं कर रहे कि कंप्लीटली इरेडिकेट किया भी जा सकता है या नहीं, अरे भाई जरूरत ही नहीं है।
जरूरत ही नहीं है, ऐसा करने से बहुत नुकसान है। पूरी तरीके से किसी ऑर्गेनिज्म को, यार इल्ली यहाँ पे खा रही थी तो पूरे की पूरी इल्लियों को आपने बिल्कुल सफाया कर दिया, बिल्कुल जरूरत नहीं है ऐसा करने की, बहुत नुकसान है, ठीक है। For without them the beneficial predatory and parasitic insects which depend upon them as food और host would not be able to survive, क्योंकि उनके बिना उनको खाने वाला ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाएगा ना। एक से चेन बिगड़ी तो पूरी बिगड़ेगी। अगर हमने ये पढ़ा हुआ है ना चेन के अंदर, साइकिल के अंदर, कि कोई एक लेवल भी अगर गया, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, कोई भी एक लेवल अगर गया तो सारे लेवल पे फर्क पड़ेगा, ठीक है। प्राइमरी को खा के ही तो सेकेंडरी जिंदा है, सेकेंडरी को खा के ही तो टर्शरी जिंदा है। अगर आपने कहीं से भी किसी भी लेवल पे से किसी एक को उड़ा दिया तो दिक्कत है भाई, पूरी साइकिल गड़बड़ाई। तो इसलिए कंप्लीटली इरेडिकेट करना ना तो पॉसिबल है और ना ही पॉसिबल वाली बात पे आना चाहिए कि पॉसिबल कैसे किया जा सकता है। बात पे ध्यान हमें इस पे देना है कि ऐसा करने की जरूरत ही नहीं है, इट इज नॉट डिजायरेबल, क्योंकि ये उस नेचुरल प्रेडेटर की पूरी की पूरी पॉपुलेशन को अफेक्ट कर देगा। जो उसे खाकर जी रहे हैं उनका क्या होगा। साइकिल को बिल्कुल मेंटेन करके रखने के लिए जरूरत है कि जिस जगह पर जिस ऑर्गेनिज्म को आपको टारगेट है, ठीक है, कि भाई ये यहाँ नुकसान पहुंचा रहा है, तो उसे सिर्फ नेचुरल प्रेडेशन से क्या करो, वहां पर कंट्रोल डेवलप कर लो। इसी पूरी मैकेनिज्म को, इसी पूरी प्रोसेस को बायो कंट्रोल कहा गया है, जो कि बहुत सिंपल है समझना, ठीक है। पर हमारे पास जितने पॉइंट्स हैं हम हर पॉइंट के थ्रू समझते हैं, जितनी बार मौका मिल रहा है उतनी बार रिवाइज करते हैं, ठीक है। तो समझना बहुत आसान है ना। Biocontrol Agents जो कर रहे हैं क्या, एक ऑर्गेनिज्म आके दूसरे को खा रहा है तो फायदा ही हो रहा है ना, साइकिल ही तो चल रही है ना, नुकसान तो कुछ नहीं हो रहा, और आपका जो मोटिव है वो भी सर्व हो रहा है, ठीक है। कौन सा मैकेनिज्म है, वर्किंग प्रिंसिपल कौन सा है, कौन सा प्रिंसिपल है, नेचुरल प्रेडेशन, ठीक है। क्या है, नेचुरल प्रेडेशन, ठीक। अब देखो, thus the use of biocontrol measures will greatly reduce our dependence on toxic chemicals and pesticides. तो इस तरह से ये जो बायोकंट्रोल मेजर्स हैं ये क्या करेंगे, जो हमारी डिपेंडेंस है ना केमिकल, टॉक्सिक केमिकल्स के ऊपर, ठीक है, इन सबको क्या करेंगे, रिड्यूस करेंगे। भाई जरूरत नहीं है इतना ज्यादा अपने आप को डिपेंडेंट बना लिया कि केमिकल यूज नहीं करेंगे तो इल्ली कैसे भागेगी, अरे इल्ली वैसे भी भाग जाएगी यार, नहीं भागेगी तो खा जाएगा कोई आके उसको, ठीक है। इतनी भी ज्यादा डिपेंडेंस नहीं है इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, वीडिसाइड की, इसको दूसरे तरीके से भी काम में लिया जा सकता है, अपना मोटिव दूसरे तरीकों से भी सॉल्व किया जा सकता है। कौन से हैं वो, वो अपने जो अपने पास जो दूसरे ऑप्शंस अवेलेबल हैं वो कौन से हैं, ऑर्गेनिक फार्मर के, Biocontrol Agents को यूज करने के नेचुरल मेथड्स अपने पास अवेलेबल हैं, ठीक है, उन्हीं को यूज करना बेनिफिशियल है और लॉन्ग टर्म में अपने सारे रिसोर्सेज को, एनवायरनमेंट को बचाए रखने के लिए भी यही जरूरी है, ठीक है। आज करे, दो कर, साल करे, तीन साल करे, दस साल, पंद्रह साल तक केमिकल्स को यूज करते रहे, पता चला उसके बाद आपके लिए जो फर्टिलिटी है सॉइल की वही रिड्यूस होती जा रही है, आपके सारे जो रिसोर्सेज हैं वही क्या होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं। तो मतलब क्या भाई, ऐसी चीजों को यूज करके शॉर्ट टर्म गोल को अचीव करके जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट है उसको अगर आप निग्लेक्ट करते जा रहे हो किसी शॉर्ट टर्म बेनिफिट के लिए, तो ये बहुत ही घाटे का सौदा है, ये नहीं करना है, है ना। एनवायरनमेंट के साथ खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। तो an important part of the biological farming approach is to become familiar with the various life forms that inhabit the field, predators as well as pests, and also their life cycles, patterns of feeding and the habitat that they prefer. यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि एक बायोलॉजिकल फार्मिंग की जो अप्रोच की अपन पूरे के पूरे लेक्चर में बातें करे जा रहे हैं, ठीक है, ये क्या है, इसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है of the biological farming approach is to become familiar with the various life forms that inhabit the field, predators as well as pest, and also their life cycle, pattern of feeding and habitats that they prefer. इस चीज के लिए आपको जरूरत पड़ेगी कि आपको बहुत डीप स्टडी होनी चाहिए, अच्छे से आपको पूरा पता होना चाहिए, ठीक है, जो ये सारे फार्म, फार्मिंग के ऑप्शंस को बनाते हैं ना, उन्हें पूरा पता होना चाहिए कि कौन कौन सा ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, जो किस पर्टिकुलर काइंड ऑफ क्रॉप के ऊपर बैठता है, आके उसे खाता है, पालक को खाने वाला कौन माइक्रोब है, है ना, भिंडी को खाने वाला कौन है, कौन से प्लांट को कौन नुकसान करवाता है, सारे microbes के बारे में पहले तो स्टडी करना पड़ेगा। फिर उसको कैसे किस दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ डील किया जा सकता है, उसको कंट्रोल किया जा सकता है, उनके बारे में स्टडी करना पड़ेगा। और अगर मैं बात करूं बार अपन वापस से अपने जो बड़े वाले एग्जाम्पल है ना, इल्ली और मेंढक वाले, उसी पे रहते हैं, ठीक है, वो आपको इजीली समझ आएगा। क्योंकि अगर अपन ने बात की कि भाई इल्ली है, ठीक है, ये पालक को इन्फेक्ट कर रही है, ये पालक को खराब करती है, अपन ने इंट्रोड्यूस कर दिया क्या, मेंढक, ठीक है, इंट्रोड्यूस कर दिया क्या, फील्ड में छोड़ दिए बहुत सारे मेंढक, लो भाई जाओ खाओ, ठीक है, इल्ली को खाओ, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए ना, पहले इस बात को आपको श्योर रखना पड़ेगा कि मेंढक कहीं पालक तो नहीं खा लेगा। आपको इस बात पे श्योर होना पड़ेगा कि उसका हैबिटेट क्या है, वो कहाँ रहेगा, वो फील्ड में सर्वाइव भी कर पाएगा या नहीं, ठीक है। मॉइस्ट सॉइल है, मॉइस्ट एनवायरनमेंट है, पानी भी आप देते जा रहे हो तो वो उसमें सर्वाइव भी कर पाएगा या नहीं। पालक की खेती जिस तरह से होती है, क्या वहाँ पर मॉइस्चर होता है, क्या वहाँ पर बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होती है, क्या वहाँ पर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई होता है या बहुत ज़्यादा डाउन होता है, जो पानी भरे हुए जो खेत होते हैं, जैसे चावल वगैरह की बात करें तो क्या ऐसा वाला एनवायरनमेंट है। तो पहले तो आपको क्रॉप देखनी पड़ेगी, ठीक है, उस पे आने वाला पर्टिकुलर इंसेक्ट पढ़ना पड़ेगा कि कौन उसको नुकसान करता है, ठीक है, किस किस तरह के ऑर्गेनिज्म उसको नुकसान कर सकते हैं। फिर उनसे बचने वाला जो ऑर्गेनिज्म आप ढूंढ के ला रहे हो, आपको उसका भी हैबिटेट देखना पड़ेगा कि वो उस फील्ड में सर्वाइव भी कर पा रहा है या नहीं। पता चला मेंढक वहां सर्वाइव ही ना कर पाए, आपने तो मेंढक छोड़ के बेफिक्र सो रहे हो आप कि हाँ बस इल्लियां खत्म हो जाएंगी, पता चला अगले दिन मेंढक ही मरे हुए पड़े मिले क्योंकि वो वहां सर्वाइव ही नहीं कर पाए। तो आपको हैबिटेट देखना पड़ेगा, ठीक है, आपको हैबिटेट देखना पड़ेगा कि मेंढक वहां पर सर्वाइव कर पाता है या नहीं, ठीक है। और मेंढक सर्वाइव कर लिया कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ इल्ली को खाएगा, प्लांट को तो नहीं खा लेगा, ये श्योरिटी आपको लेनी पड़ेगी। तो ये सब कैसे पता चला? ये सब तब आपको पता चलेगा जब आप पढ़ोगे उसका हैबिटेट कि वो कहाँ रह सकता है, कहाँ कहाँ सर्वाइव कर सकता है, पैटर्न ऑफ फीडिंग, किस किस चीज को खाएगा किसको नहीं खाता है, ठीक है, उसकी लाइफ साइकिल कैसी है, उसकी लाइफ साइकिल में किस किस को वो शिकार करता है, उसका शिकार कौन कर लेता है, इस चीज पे भी ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। प्रेडेटर्स और पेस्ट दोनों के बारे में इक्वली पढ़ना पड़ेगा, जिसको मारना है वो भी और जो उसे मारने के लिए आप डाल रहे हो, छोड़ रहे हो उसको भी, दोनों को इक्वली पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सारे कुछ वो पॉइंट्स हैं जिन सबको स्टडी करना पड़ेगा बहुत अच्छे से, जिन सबकी प्रॉपर स्टडी करनी बहुत जरूरी है, तभी डेवलप कर सकते हो आप इन टेक्निक्स को कि भाई ये वाली प्लांट का अगर क्रॉप फील्ड है और इसमें ये इंसेक्ट आ रहा है तो चलो आप ये वाला बायो कंट्रोल एजेंट यूज कर लो। तो ये सब प्रॉपर स्टडी के साथ आएगा, रेंडमली आप नहीं कर सकते ट्रायल एंड एरर, ठीक है। आपको क्या करना पड़ेगा, ये सारी चीजें प्रॉपर स्टडी के साथ डेवलप की जाएंगी। तो ये क्या है, इसका बहुत बहुत अहम हिस्सा है। ये जो प्रॉपर यहाँ पर स्टडी की बात चल रही है, ये जो इन्वेस्टिगेशन की बात यहाँ पर चल रही है, this is the very important part of biological farming approach. Biological farming approach के लिए ये सारे पॉइंट्स को चेक करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। This is the important important part of the biological farming approach. Clear है यहाँ तक? तो this will help develop appropriate means of biocontrol. इसी की वजह से हम क्या कर पाएंगे, एक प्रॉपर तरीके से बायो कंट्रोल मेथड को यूज कर पाएंगे, ठीक है। जब हमारे पास प्रॉपर क्या होंगी, इंफॉर्मेशंस होंगी, जब हमारे पास डाटा क्या होगा, क्लियर होगा, तब हम क्या कर पाएंगे, प्रॉपर तरीके से बायो कंट्रोल को यूज कर पाएंगे। आगे देखते हैं क्या कह रहे हैं। See, the very familiar beetle with red and black markings, the ladybird and dragonflies are used to get rid of aphids and mosquitoes respectively. एक एग्जाम्पल दिया है उन्होंने आपको कि किसको यूज किया जाता है, किससे बचने के लिए, किससे कंट्रोल करने के लिए। देखो, एक बहुत ही फेमिलियर सा बीटल होता है जिसमें रेड और ब्लैक मार्किंग्स होती हैं, ठीक है, ये आप सबने देखा होगा एक बीटल, ठीक है, जिसके ऊपर लाल और काले कलर के धब्बे होते हैं, ठीक है, स्पॉट्स होते हैं, मार्किंग्स होती हैं, ठीक है, जिसे कहते हैं लेडी बर्ड और ड्रैगन फ्लाइज, ठीक है, इनको यूज किया जाता है, इन दोनों को यूज किया जाता है क्या करने के लिए, एफिड्स और मॉस्क्यूटोज से बचने के लिए। अगर एफिड्स और मॉस्क्यूटोज से बचना है तो वहां पर इन्हें इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है। क्या है ये, बीटल्स, ठीक है, दीज बोथ आर बीटल्स, ठीक है। एक तो बहुत ही फेमिलियर बीटल है और दूसरा क्या है, ड्रैगन फ्लाई। इनको यूज करते हैं क्या करने के लिए, एफिड्स और मॉस्क्यूटोज से बचने के लिए, उन्हें कंट्रोल करने के लिए कि जहां पर भी इनकी तादाद ज्यादा हो रही है इनको इंट्रोड्यूस करवा दो बीटल और ड्रैगन फ्लाई को, इनका नंबर क्या हो जाएगा, रिड्यूस। क्यों? क्योंकि ये लोग सर्वाइव ही इनको खा के करेंगे, ये लोग सर्वाइव ही इनको खा के करेंगे, हो जाएगा कंट्रोल। तो an example of microbial biocontrol agent, अब एक माइक्रोबियल की बात कर लेते हैं, है ना, एक माइक्रोबियल की बात कर लेते हैं। माइक्रोबियल बायोकंट्रोल एजेंट का एग्जाम्पल क्या है, is that can be introduced in order to control butterfly caterpillars is the bacteria Bacillus thuringiensis, after written off, uh, sorry, often written as BT। ठीक है, ये Bacillus thuringiensis क्या है, बैसिलस थुरिंजिएंसिस क्या है, इसे यूज किया जाता है क्या करने के लिए, जो, अ, बटरफ्लाई के कैटरपिलर्स होते हैं ना, पहले बटरफ्लाई भी कैसी होती है, इल्ली के फॉर्म में होती है, फिर वो धीरे धीरे क्या बनती है, बटरफ्लाई बनती है। तो उसके जो इल्ली वाला जो उसका फॉर्म होता है ना, उसका बॉडी फॉर्म, उसे कहते हैं कैटरपिलर, ठीक है। तो बटरफ्लाई कैटरपिलर्स को क्या करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, अगर कहीं पर बटरफ्लाई कैटरपिलर बहुत ज्यादा हो गए, ठीक है, जिनसे नुकसान हो रहा है, ठीक, तो उन सबको क्या करना है, कंट्रोल करना है, तो यूज किया जाता है एक bacteria which is Bacillus thuringiensis, ठीक है, जिसे बीटी भी कहते हैं, लिखते हैं। ये क्या कर देता है, इन सारे कैटरपिलर्स को मारता है, ठीक है, खाता है, नुकसान कर देता है, और इस वजह से इनका जो, जो बहुत ज़्यादा अगर इनकी कहीं पर पाई जा रही थी तादाद, वो क्या हो जाती है, कंट्रोल हो जाती है, ठीक है। तो an example of microbial biocontrol agent, ये क्या हो गई, माइक्रोबियल एक्टिविटी हो गई ना, ये किसका एग्जाम्पल हो गया, माइक्रोब का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। ये जो हमने बैक्टीरिया का एग्जाम्पल ले लिया, ये क्या हो गया, माइक्रोब का एग्जाम्पल। ऐसे बहुत सारे microbes अवेलेबल हैं, ठीक है। तो this will be an example of microbial biocontrol agent, ठीक है। हमने कितने सारे बायोकंट्रोल एजेंट्स के बारे में देखा, कितनी सारी पॉइंट्स देखे जिनके बारे में आप उनको चेक करना है, जिनके बेसिस पर इस अप्रोच को, अ, जो है वो फुलफिल किया जा सकता है। तो बस ये एक एग्जाम्पल भी आपको मिल गया, किस चीज का, माइक्रोबियल बायोकंट्रोल एजेंट का। अब पढ़ते हैं next, see these are available in sachet as dried spores which are mixed with water. ये सारे जो माइक्रोबियल अपन बात कर रहे हैं एक्शंस की, ये सब काफी, अ, सैशे में अवेलेबल होते हैं, ठीक है, सैशे फॉर्म में ये सब अवेलेबल होते हैं। These are available in sachet as dried spores which are mixed with water and sprayed on to vulnerable plants such as brassicas and fruit trees where these are eaten by the insect larvae, ठीक है, जैसे कि ब्रासिका और, अ, फ्रूट ट्रीज, इन सब में फिर क्या कर लिया जाता है, ये सब इंसेक्ट लार्वे जो है क्या कर लेते हैं, इनको खा लेते हैं। These are available in sachet, एक सैशे के फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, जैसे हमने पढ़ा यीस्ट के बारे में, है ना, जैसे हमने पढ़ा हुआ है किसके बारे में, यीस्ट के बारे में, कि पाउडर्ड फॉर्म में अवेलेबल होता है, सैशे पैकेट्स आते हैं उसके, बस वैसे ही ये भी कैसे अवेलेबल होते हैं, सैशे के फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, पाउचेस छोटे-छोटे और मतलब हर एक साइज के, और उसमें ये सब इनके जो ड्राइड स्पोर्स होते हैं वो आते हैं, ठीक है। फिर उनको पानी के साथ मिक्स करके स्प्रे कर दिया जाता है उस जगह पर जहां पर भी इनको क्या करना है, इनका एक्शन दिखाना है, ठीक है। तो जिस भी प्लांट पर आपको खतरा है कि भाई हमें यहाँ पर ये जो डिजीज है इसको कंट्रोल करवाना है, इस इंसेक्ट को कंट्रोल करवाना है, तो वहां पर इनके ड्राइड स्पोर्स को पानी में मिला के स्प्रे कर दिया जाता है। फिर ये वहां पर क्या करेंगे, ग्रो करेंगे बैक्टीरियाज, ठीक है। स्पोर्स हैं तो क्या करेंगे, जर्मिनेट करेंगे, ग्रोथ करेंगे बैक्टीरियाज, ठीक है। तो कहां पर इसको स्प्रे किया जाता है, जैसे कि सच एज ब्रासिकास।
Such as brassicas and fruit trees. ठीक है, इनके ऊपर इनको स्प्रे कर दिया जाता है, where these are eaten by the insect larvae. और फिर इनको कौन खा लेता है, कौन खा लेता है इनको, बताओ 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 बताओ, कौन खा लेता है इनको? इंसेक्ट का जो लार्वा है वो खाता है, और फिर वो बताओ क्या होता है फिर उसका, क्या होता है फिर उसका, पढ़ो यहाँ पर। In the gut of the larvae, फिर अब जिस लार्वा ने उसको खा लिया है, ठीक है, उस स्पोर को खा लिया है, वो क्या करेगा, उस लार्वा जिसने इसको खा लिया है, ठीक है, the toxin is released and the larvae get killed. उसके पेट में जाके, उसके पेट में जाके वो जो स्पोर है वो अपना एक टॉक्सिन रिलीज करेगा और वो लार्वा मर जाएगा। ठीक है, लार्वे ने उस स्पोर को खाया, उसके पेट में गया और वहां पर उसने स्पोर ने अपना टॉक्सिन रिलीज कर दिया, उसको फेवरेबल एनवायरनमेंट मिल गया, उसने टॉक्सिन रिलीज कर दिया, टॉक्सिन रिलीज किया, लार्वा मर गया। यही तो आपको करना था, यही आपका मोटिव था। तो the bacterial disease will kill the caterpillars but leave the other insect unharmed. अब ये जो बैक्टीरियल डिजीज उस कैटरपिलर को होगी तो उससे कैटरपिलर तो मर जाएगा, लेकिन बाकी सारे जहां पर जितने भी ऑर्गेनिजम्स वहां पर अवेलेबल है वो सब अनहार्म्ड रहेंगे। ठीक है, वो सब अनहार्म्ड रहेंगे, उन्हें कोई नुकसान नहीं होगा, जो भी साइकिल है वो बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगी। ठीक है, और ना ही किसी सॉइल को कोई दिक्कत आनी, ना वहां का वाटर पोल्यूट होना, कुछ भी दूसरा इसका साइड इफेक्ट या दूसरा कोई लॉस नहीं आएगा। सिर्फ क्या होगा, जिस कैटरपिलर को कंट्रोल करना था उसने इसको खाया, उसके पेट में गया और उसने टॉक्सिन रिलीज किया बैक्टीरिया ने, और कैटरपिलर मर जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये भी क्या हुआ, माइक्रोबियल कंट्रोल। किसका माइक्रोबियल एग्जाम्पल, किसका, बायो कंट्रोल एजेंट का। ये भी एक वो चीज हो गई। चलो <coughs> see, because of the development of methods of genetic engineering in the last decade or so, the scientists have introduced B. thuringiensis toxic genes into plants. ठीक है, अब ये जो जेनेटिक uh, इंजीनियरिंग के मेथड्स डेवलप हो रहे हैं, uh, पिछले हम काफ़ी सालों की अगर बात करें, जो मैं आपसे कह भी रही थी कि इतने सालों में इनको जो इतना ज़्यादा यूज़ करना स्टार्ट कर दिया गया है। ठीक है, देखो पढ़ते हैं। अब जितने भी डेकेड की हम बात करें, जितने भी मेथड्स ऑफ जेनेटिक इंजीनियरिंग को यूज किया जा रहा है, ठीक है, because of the development of methods of genetic engineering in the last decade or so, the scientists have introduced B. thuringiensis toxic genes into plants. Scientists ने क्या किया, इससे रिलेटेड जो टॉक्सिक टॉक्सिक जीन्स हैं उनको प्लांट्स में ही इंट्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। Such plants are resistant to attack by insect pest. ऐसे प्लांट्स क्या बन जाते हैं फिर, क्योंकि अब उनके जीन्स में आ चुका है वो, उनके अंदर इस चीज को क्या कर दिया गया, इंजेक्ट कर दिया गया है इसी बेसिलस थुरिंजिएंसिस को, ठीक है। अब इसको अगर उसके अंदर इंजेक्ट कर दिया गया है, जीन्स में इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, तो यहाँ पर क्या हुआ, वो प्लांट इस तरह के इंसेक्ट पेस्ट से फिर कंप्लीटली रेजिस्टेंट बन गया। अब वो इंसेक्ट पेस्ट जो है वो उसको नुकसान नहीं कर सकता, ठीक है, क्योंकि अगर वो खाएगा तो वो खुद ही मर जाएगा, तो नहीं खाएगा, ठीक है। तो this will make them resistant to the attack by insect pest. Beta cotton is, ठीक है, ये बीटी कॉटन, इसको बीटा करके बोलने लग जाते हैं। वैसे ये बीटी क्या है, ये देखो आपने जो यहाँ पढ़ा, यहाँ लिखा भी था कि often written as BT, Bacillus thuringiensis, नाम वही है उसका, ठीक है। तो this BT cotton is one such example which is being cultivated in some states of our country. ये भी एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसे हमारे कंट्री uh, के कई सारे एरियाज uh, में जो है कल्टीवेट किया जाता है बीटी कॉटन, जो कि क्या हो जाता है फिर इससे रेजिस्टेंट हो जाता है, इस इंसेक्ट पेस्ट से रेजिस्टेंट हो जाता है भाई, वो उसको नहीं अटैक कर सकता, क्योंकि करेगा तो खुद ही मरेगा, इसलिए नहीं करता है ना, उसके ऊपर फीड ही नहीं करेगा। अब biological control being developed for use in the treatment of plant disease is the fungus Trichoderma. अब अगर हम बात करें ऐसा जो बायोलॉजिकल कंट्रोल की बात हो रही है, ठीक है, तो एक और ऐसा मेथड है, एक और ऐसी टेक्निक है जिसको डेवलप किया गया है प्लांट डिजीज के ट्रीटमेंट के लिए, which is by the use of fungus Trichoderma, ठीक है। ट्राइकोडर्मा है क्या, कैसे इसके यूज से क्या बना है? ट्राइकोडर्मा स्पीशीज जो होती हैं वो बहुत ही फ्री लिविंग फंजाई होते हैं that are very common in the root ecosystems, ठीक है। They are the free living fungus which are very common in the root ecosystems, ठीक है। रूट इकोसिस्टम में काफी ज्यादा ये आ, पाए जाते हैं, फ्री लिविंग फंगस होते हैं ट्राइकोडर्मा स्पीशीज के सारे के सारे। They are effective biocontrol agents of several plant pathogens. ऐसे कई सारे प्लांट पैथोजेंस, मतलब वो microbes जो प्लांट में डिजीजेस को कॉज करते हैं, उन सब के लिए ये ट्राइकोडर्मा स्पीशीज जो है वो क्या एक काफी इफेक्टिव बायोकंट्रोल एजेंट साबित होती है। किसकी बात कर रहे हैं हम? एक free living kind of fungus which is of the species Trichoderma, ठीक है, ट्राइकोडर्मा स्पीशीज के बात हम कर रहे हैं। और यहाँ पर ये काफी सारे प्लांट पैथोजेंस के लिए बायोकंट्रोल एजेंट की तरह साबित हुई है, ठीक है, इफेक्टिव साबित हुई है। ये सबको क्या करने में बहुत सारे ऐसे बायोकंट्रोल, बहुत सारे ऐसे प्लांट पैथोजेंस हैं जिन सबको ये कंट्रोल करने में हेल्पफुल है, ठीक है। <coughs> सी और देखिए यहाँ पर बैक्टीरिया की बात हो गई, इंसेक्ट्स की बात हो गई, फ्लाइज की बात हो गई, ठीक है, वायरस की बात भी कर लेते हैं, फंगस की भी बात हो चुकी है, ठीक है। तो baculoviruses are pathogens that attack insects and other arthropods. ये जो वायरस है ये क्या, कौन है भाई, This is a pathogen, ठीक है। Baculoviruses are pathogens which attack insects, ठीक है, इंसेक्ट को भी अटैक करता है, आर्थ्रोपोड्स को भी अटैक करता है। कौन? बैक्यूलोवायरसेस, ठीक है। तो baculoviruses are the pathogens that attack insects and other arthropods. The majority of baculoviruses used as biological control agents are in the genus Nucleopolyhedrovirus. अगर हम मेजॉरिटी की बात करें, अगर हम मेजॉरिटी की बात करें, ठीक है, बैक्यूलोवायरसेस की, तो उन्हें बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट्स की तरह जो यूज किए जाते हैं वो किस जीनस के हैं? न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस जीनस के हैं, ठीक है। किसकी बात हो रही है बेटा? ये जीनस है, ठीक है। इस जीनस में आने वाले कई सारे, ठीक है, बैक्यूलोवायरसेस, ठीक है, इस जीनस में आने वाले कई सारे स्पीशीज जैसे कि मेजॉरिटी ऑफ बैक्यूलोवायरसेस, इनको यूज किया जाता है किस चीज के लिए? बायो, Biocontrol Agents की तरह। <coughs> एक सेकेंड भाई, <coughs> सी ये जो वायरसेस हैं, <coughs> ये जो वायरसेस हैं, these viruses are excellent candidates for species specific narrow spectrum insecticidal applications. क्या मतलब हुआ इस बात का? Species specific है। देखो ये species specific term ये बताता है कि ये specifically इस species को टारगेट करने वाला पूरा स्पेक्ट्रम चला रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर आपसे बात की गई कि स्पीशीज की, यहाँ पर आपसे बात की गई कि ये पूरे के पूरे, जैसे हम बात कर रहे हैं कि जीनस न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस के अंदर आने वाले पूरे स्पीशीज, ठीक है। तो अपन बात कर रहे हैं यहाँ पर कि ये जो वायरसेस हैं, ठीक है, these are excellent candidates for species specific narrow spectrum insecticidal applications. इनको आप स्पीशीज स्पेसिफिक टारगेट बनाने के लिए कि इस पर्टिकुलर स्पीशीज का आ, सफाया करवाना है आपको, तो आप इनको क्या कर सकते हो, बढ़िया तरीके से यूज कर सकते हो। These are that much helpful, ठीक है। ये स्पीशीज स्पेसिफिक टारगेट बनाने में आपको हेल्प प्रोवाइड करते हैं। कौन? ये वायरसेस। कौन से वाले? बैक्यूलोवायरसेस। और they have been shown to have no negative impacts on plant. इनका अभी तक प्लांट के ऊपर कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं देखा गया कि फायदा देने के साथ कुछ नुकसान भी कर रहे हैं क्या, नहीं, इनका अभी तक कोई ऐसा नेगेटिव इंपैक्ट नहीं देखा गया है प्लांट्स के ऊपर। अरे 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 अरे, प्लांट्स के ऊपर, मैमल्स के ऊपर, बर्ड्स के ऊपर, फिशेस के ऊपर और even on non target insect के ऊपर भी इनका कोई दूसरा ऐसा हार्मफुल इफेक्ट नहीं मिला कि भाई आपने स्पीशीज को टारगेट किया, दूसरे ऑर्गेनिज्म भी तो वहां पर है, तो क्या उनको नुकसान कर रहे हैं? नहीं कर रहे, ठीक है। प्लांट्स को कर रहे हैं नुकसान? नहीं करते। किसी दूसरे मैमल को कर रहे हैं? नहीं करते। बर्ड्स को करते हैं? नहीं। फिशेस को करते हैं? नहीं। किसी को भी कोई दूसरा हार्मफुल इफेक्ट इनसे नहीं होता। ये कंप्लीटली स्पीशीज स्पेसिफिक टारगेट को रखते हैं कि इस स्पीशीज को टारगेट करके अगर आपने इनको बायो कंट्रोल एजेंट की तरह यूज किया है, तो बस उसी को ये नुकसान पहुंचाएंगे और उसका सफाया कर देंगे, ठीक है। ये एक बहुत ही खास बात है किसकी, बैक्यूलोवायरसेस की, किसकी, ठीक है। तो this is specially desirable when beneficial insects are being conserved. ये जो क्वालिटी है ये वाली नॉन टारगेट इंसेक्ट को बिल्कुल भी हार्म ना पहुंचाने वाली, ये जो क्वालिटी है ये बहुत ही डिजायरेबल क्वालिटी है, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत है। तो this is specially desirable when beneficial insects are being conserved. जब भी बेनिफिशियल इंसेक्ट्स की हमें जरूरत होती है कि भाई इनको कंजर्व करके रखना है यार, इनको मत उड़ाओ, पता चला ये पूरी की तरीके से इंसेक्ट एक्सटिंक्ट ही हो गए और इनको खाने वाले जो है उनकी लाइफ साइकिल पे फर्क पड़ने लग गया। तो इस तरह से फिर जब उन्हें आपको बचाना है तो ऐसे मामलों में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, क्योंकि ये क्वालिटी आपको चाहिए ही चाहिए कि भाई टारगेट इंडिविजुअल को ही हार्म करे, बाकी सबको ना करे। तो this will be the very desirable and beneficial quality. Uh, बात कर रहे हैं हम किसकी, इस स्पेसिफिक केस की। This is specially desirable when beneficial insects are being conserved to aid in an overall integrated pest management programme और when an ecologically sensitive area is being treated. अब यहां पर ये जो दो टर्म्स यहां पर आए हैं आपके सामने बढ़िया वाले, this integrated pest management IPM, और दूसरा क्या, दूसरी बात यहां पर निकल कर आई किस चीज की, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया की। इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया पता है क्या होता है? वो एरिया जहां पर पहले से ही अगर आपको पता है कि भाई ऑर्गेनिजम्स का जो है वो यहाँ पर बैलेंस मेंटेन करके रखना बहुत जरूरी है। यहाँ पर अगर किसी भी लेवल का कोई भी ऑर्गेनिज्म गायब हुआ तो साइकिल बहुत जल्दी गड़बड़ा जाएगी। यहाँ पर नंबर ऑफ पॉपुलेशन जो है वो क्या है, रिड्यूस्ड है, या फिर यहाँ पर जो है पहले से ही क्या है, काफी डेंजर जोन में ये एरिया जो है आता है, इसकी फ्लोरा फौना जो है पहले से ही क्या है बहुत नुकसान में चल रही है, इसको अभी बैलेंस करके चलना है, इसको कवर अप करवाना है। उन कंडीशंस में अगर जाके किसी ने केमिकल यूज कर लिया तो फिर तो आप समझो कि आप उसको वापस से रिकवर कर ही नहीं सकते। उस इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया को आप वापस से नॉर्मल फेज में लाने की जो कोशिश में लगे हो, ठीक है, वो फिर कभी हो ही नहीं सकता अगर वहां पर किसी ने फील्ड में केमिकल्स को यूज कर लिया, ठीक है, क्योंकि वो तो पूरी की पूरी एक इंसेक्ट टाइप को, और सिर्फ एक इंसेक्ट टाइप को नहीं, वहां पे पा-, पाए जाने वाले सारे ऑर्गेनिजम्स को क्या करेगा, पूरा कंप्लीटली इरेडिकेट करेगा, सबको हार्म पहुंचाएगा, फ्लोरा को भी, फौना को भी, सबको हार्म पहुंचाएगा। तो ये चीज तो, ये प्रैक्टिस तो वहां पे बिल्कुल की ही नहीं जा सकती। तो this will be very helpful, ठीक है। ये जो क्वालिटी हमने यहाँ देखी ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल है किन एरियाज के लिए, जो इकोलॉजिकली सेंसिटिव है, जहाँ का इकोसिस्टम अभी क्या है काफी सेंसिटिव जोन में चल रहा है, जिसकी इकोसिस्टम की जो पूरी ले, लेवल्स हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी लेवल्स, उन सबको अभी का क्या जरूरत है, बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। जैसे इस बात को सेंसिटिवनेस को कैसे समझोगे, देखो अगर मैं कहूँ कि दो इंडिविजुअल है, है ना, मैं हूं और मेरी सिस्टर खड़ी हुई है बगल में, ठीक है, दो इंडिविजुअल हैं। अगर मैं कहूं कि मुझे जलेबियां बहुत ज्यादा पसंद है, सिस्टर को नहीं पसंद, ठीक है, तो आप क्या सोचोगे कि अगर आप जलेबी लेके यहाँ मुझसे इतनी दूर भी खड़े हो तो भी मुझे पता है कि भाई वो जलेबी है, मैं जाके झपट लूंगी, खा लूंगी, ठीक है। और सिस्टर को पसंद ही नहीं है, आप ऐसे उसके मुंह के सामने घुमाओ जलेबी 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 जलेबी, नहीं खाएगी वो, उससे कोई मतलब नहीं, ठीक है। तो जलेबी किससे ज्यादा सेंसिटिव है? मुझसे। क्यों? क्योंकि मैं जाके झपट लूंगी उसको, मुझसे दूर भी होगी, मुझे बस दिख जाए जलेबी है, मैं झपट लूंगी, ठीक है। तो जलेबी के लिए आप क्या बोलोगे भाई, सेंसिटिव एरिया कौन, किस तरफ, कि, जलेबी किस जगह पे जाके अगर उसको बोलोगे कि ये सेंसिटिव एरिया में है अभी मेरे पास, ठीक है, मैं इसको बचने नहीं दूंगी, मैं खा जाऊंगी। सिस्टर के पास उसको कोई दिक्कत नहीं है भाई, वो नहीं खाएगी उसको, ठीक है। तो जहां पर खतरे वाली कंडीशन ज्यादा है, ठीक, जहां पर खतरे वाली कंडीशन ज्यादा है, जैसे कि इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया, ये पहले से खतरे में है, ठीक है, ये पहले से खतरे में है, वहां अगर आपने और ज्यादा केमिकल्स यूज कर लिए तो खतरा और बढ़ जाएगा, वो कंडीशन नहीं डेवलप होने देनी है, ठीक है, ये कंडीशन नहीं डेवलप होने देनी है। इसलिए ऐसे ये जो डिजायरेबल प्रैक्टिसेस हैं ये इन एरियाज के लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होते हैं, इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरियाज के लिए, और इनको कंप्लीटली जो है कंजर्व करके यूज किया जा रहा है, इनका इंप्लीमेंट किया जा रहा है इन सब चीजों को, कहां पर, इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट के अंदर। क्या कहलाएगा ये प्रोग्राम? ये कहलाएगा आईपीएम, मतलब इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट प्रोग्राम, ठीक है, जहां पर कंप्लीटली सभी तरह के पेस्ट को क्या किया जाएगा, प्रॉपर मैनेज किया जाएगा। मैनेज कैसे करना है ये हमने पढ़ लिया, ये हमने पढ़ लिया कि Biocontrol Agents को यूज करना है। Biocontrol Agents को भी जब आप यूज कर रहे हो तो उसमें भी हमें अगर स्पीशीज स्पेसिफिक टारगेट मिलता है तो वो सबसे ज्यादा डिजायरेबल, सबसे ज्यादा बेनिफिशियल टारगेट होगा कि सिर्फ उस पर्टिकुलर काइंड ऑफ इंसेक्ट को वो खत्म करे और बाकी सबको हार्म ना करे। और यहाँ पर जो एक और इंपॉर्टेंट टर्म हमने पढ़ा था वो क्या था, वो था नेचुरल प्रेडेशन। जब नेचुरली जो इंसान, जो ऑर्गेनिज्म उसका शिकार करने वाला है, उसे अगर आपने वहां इंट्रोड्यूस करवा दिया तो वो सिर्फ उसको खाएगा और आपकी जो मोटिव है वो सर्व हो जाएगी, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक सी चीजें हमने पढ़ी जिसके तहत किया जा सकता है क्या, बायो कंट्रोल और, ठीक है, क्या किया जा सकता है, बायो कंट्रोल ऑफ पेस्ट, ठीक। तो मतलब जो हमने बिगनिंग में समझा था इसके टाइटल के नाम से कि लिविंग जो कंट्रोल करके दे हमें दूसरे लिविंग को, कौन सा वाला लिविंग, किस वाले को कंट्रोल कर रहा है, वो वाला लिविंग जिससे हमें क्या मिलेगा, फायदा मिलेगा, क्योंकि वो उस वाले पर्टिकुलर लिविंग को खा रहा है, मार रहा है, ग्रो करने से रोक रहा है, जो हमें उस वक्त नुकसान पहुंचा रहा है। पेस्ट क्या होते हैं? पेस्ट वो इंसेक्ट होते हैं जो एक पर्टिकुलर इंस्टेंट पे, एक पर्टिकुलर सिनेरियो के अंदर आपको क्या दे रहे हैं, नुकसान पहुंचा रहे हैं। आपको इल्लियों से हर वक्त दिक्कत नहीं है, इल्लियों से दिक्कत आपको सिर्फ तब है जब वो आपकी फसल को खराब करें, ठीक है। तो सिर्फ उस वक्त के लिए वो आपके लिए क्या बन जाती हैं, पेस्ट बन जाती हैं, और आपकी मजबूरी होती है कि आपको उन्हें मारना पड़ेगा। तो आप कम से कम ये कोशिश कर सकते हो कि उसको सिर्फ मार देने की बजाय ऐसा किया जाए कि भाई जो उसको खाता है उसको ला दिया जाए तो कम से कम वो तो जी लेगा बढ़िया खा पी के, हाँ, और किसी दूसरी चीज को नुकसान भी ना हो। तो यूज किया जाएगा कैसे? Biocontrol Agents को। ये सब क्या कहलाएंगे? Biocontrol Agents कहलाएंगे। हमने कई सारे माइक्रोबियल एग्जाम्पल्स भी पढ़ लिए हैं, बैक्टीरियाज के, फंगस के, वायरसेस के, ठीक है, और साथ ही साथ हमने पढ़ लिया है कुछ इंसेक्ट्स के एग्जाम्पल्स को भी, ठीक है। ये सब है क्या? Biocontrol Agents. सब कुछ नेचर के अंदर अवेलेबल है। यूज कर रहे हैं किस मेथड को? नेचुरल प्रेडेशन को, ठीक है। यूज कर रहे हैं किस मेथड को? नेचुरल प्रेडेशन को। तो चलो अब आज आपने तो पढ़ लिया कि भाई क्या है role of microbe in biocontrol agents. बस इसी तरह से फिर से पढ़ेंगे इस चैप्टर का एक और नया लेक्चर। अब आपको क्या करना है? आपको करना है पिछले सारी चीजों को रिवाइज, क्योंकि अब बहुत जल्द ये चैप्टर होने वाला है कंप्लीट। और आपको पता ही है कि जो मैं हमेशा से कहती हूँ कि किसी नए चैप्टर की तरफ पहुंचने से पहले, ncert सॉल्यूशन की तरफ पहुंचने से पहले आपका पुराना हिसाब चुकता होना चाहिए, पहले के सारे लेक्चर्स कंप्लीट होने चाहिए, सब कुछ देखा हुआ समझा हुआ होना चाहिए। तो बस उसके लिए आपको जाना है अपने फेवरेट चैनल Magnet Brains के प्लेलिस्ट सेक्शन में, जहां आपको मिल जाएंगी लाइव और रिकॉर्डेड दोनों ही लेक्चर्स की अलग अलग प्लेलिस्ट। दोनों लेक्चर्स आप देख सकते हो, जिन भी चैप्टर्स को हमने जिस तरह से कंप्लीट किया हुआ है विद ncert सॉल्यूशन किया है लाइव लेक्चर्स में, रिकॉर्डेड लेक्चर्स में, वहां जाके आप उन्हें अवेल कर सकते हो। और ये पूरा कंटेंट आप यूज कर सकते हो ऐप के थ्रू भी, जो आप इजीली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लोगे, या फिर आप यूज कर सकते हो वेबसाइट भी, विच इज www.magnetbrains.com। हर जगह आपको फुल कोर्स कंटेंट अवेलेबल है एब्सोल्युटली फॉर फ्री। और आप यूज कर सकते हो E-books एंड E-Notes को भी, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ेंगे इसी चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए और उसके बाद होंगे इसके ncert solutions. Till then bye bye, take care everyone.